इस वीडियो के अंदर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के एजुकेशन रेगुलेशन के अकॉर्डिंग 2020 के अकॉर्डिंग जो फर्स्ट टॉपिक है, हम इस फर्स्ट टॉपिक को यहाँ स्टार्ट करेंगे। इसके अंदर इसके जो भी लेक्चर हम यहाँ डिलीवर्ड कर रहे हैं, इसके Notes भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसको पूरे टॉपिक को हमने पांच वीडियोस में कवर किया है। पहले वीडियो में introduction to pharmaceutical chemistry, scope and objectives हैं, उसके साथ साथ एरर है, टाइप्स ऑफ एरर है, एक्यूरेसी है और सिग्निफिकेंट फिगर है और प्रिसीजन है। ये चीज़ें हम फर्स्ट वीडियो के अंदर अपलोड करेंगे। और इसके बाद सेकंड वीडियो के अंदर इम्प्योरिटीज़ है, सोर्सेज ऑफ इम्प्योरिटीज़ है and effect of impurities on the body, के बॉडी पर इम्प्योरिटीज़ का क्या इफ़ेक्ट होता है, इफ़ेक्ट ऑफ इम्प्योरिटीज़, उसको डिस्कस करेंगे। इसके बाद थर्ड वीडियो के अंदर हम लिमिट टेस्ट है, इम्पोर्टेंस ऑफ लिमिट टेस्ट है, इसके साथ साथ लिमिट टेस्ट फॉर क्लोराइड और लिमिट टेस्ट फॉर सल्फेट, ये थर्ड वीडियो के अंदर हम इसको अपलोड करेंगे। उसके बाद लिमिट टेस्ट फॉर आयरन है, limit test for heavy heavy metal है, ये चौथे पार्ट के अंदर, चौथे वीडियो के अंदर हम इसको अपलोड करेंगे। उसके बाद लिमिट टेस्ट ऑफ आर्सेनिक, ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, इसको नंबर फाइव पर हमें वीडियो के अंदर हम इसको अपलोड करेंगे। इस तरीके से ये पूरा जो टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक है, इसको हमने पांच वीडियोस के अंदर डिवाइड किया है। जो पहला हमारा टॉपिक है pharmaceutical introduction to pharmaceutical chemistry, कि pharmaceutical chemistry क्या है, इसका इंट्रोडक्शन क्या है and scope and objectives of pharmaceutical chemistry, जो ख़ास तौर से pharmacy council of India education regulation 2020 के सिलेबस में मेंशन किया है। इसके स्कोप को भी मेंशन किया है कि pharmaceutical chemistry का क्या स्कोप है, जो नया सिलेबस इम्प्लीमेंट करने का क्या मोटो है, क्यों इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, इससे क्या बेनिफिट्स मिलेंगे स्टूडेंट्स को, क्या किस किस्म के नॉलेज स्टूडेंट्स को इसके ज़रिए से मिलेगा। ये फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने इस चीज़ को मेंशन किया है इसके स्कोप के अंदर और इसके ऑब्जेक्टिव्स के अंदर। तो एक जो नया टॉपिक, अभी तक के हम जो केमिस्ट्री पढ़ रहे थे, हमने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ा है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ा है, और यहाँ क्योंकि फार्मेसी से रिलेटेड है इस वजह से यहाँ pharmaceutical chemistry है। तो सेम हम उसको बोल सकते हैं कि it is the chemistry of the compound which are use as a medicine in different formulation. Simple way में हम इसको बोल सकते हैं कि ये ऐसे कंपाउंड की केमिस्ट्री है जिसको हम एज ए ड्रग और एज ए मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। ये ऐसे कंपाउंड्स की केमिस्ट्री है जिसको हम एज ए ड्रग या एज ए मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं in different formulation, tablet form के अंदर, कैप्सूल्स फॉर्म के अंदर, इंजेक्शन फॉर्म के अंदर। ये बॉडी के अंदर जब इंटर एंट्री लेगी और बॉडी के अंदर जब जाएगी तो उसके क्या इफ़ेक्ट होंगे, and the application in the treatment of various diseases and application of this drug and application of this compound in the treatment of various diseases. ये यहाँ हम सिंपल वे में pharmaceutical chemistry को बोल सकते हैं कि pharmaceutical chemistry is the chemistry of the compound which are used as a medicine in different formulations and their application for the treatment of various diseases, their application for the treatment of various diseases. तो इस सिंपल वे में इसको हम एक्सप्लेन कर सकते हैं pharmaceutical chemistry को। अब इसके स्कोप में देखेंगे, ख़ास तौर से जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने नया नया सिलेबस जो है इम्प्लीमेंट किया है और उसका क्या मोटो है, इसके इम्प्लीमेंट करने का क्या एम है, तो उसी के अकॉर्डिंग उसी के हम डिस्कस करेंगे कि इसका स्कोप क्या है। तो उसने इस चीज़ को ख़ास तौर से मेंशन किया है कि this course is design to impart a basic knowledge on the chemical structure. ये ख़ास तौर से ये कोर्स जो डिज़ाइन किया है कि स्टूडेंट को ये नॉलेज हो जाए कि किसी केमिक जो केमिकल्स हैं, जो कंपाउंड्स हैं, जो सब्सटेंस हैं जिसको हम एज ए मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, उसका केमिकल स्ट्रक्चर क्या है, उसकी स्टोरेज कंडीशन क्या है, उसके मेडिसिनल यूजेस क्या है, जिसके अंदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हैं और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हैं। तो ये और जिसको एज ए ड्रग यूज़ कर सकते हैं। And also this course discuss the impurities. अब ये हम जो ड्रग यूज़ कर रहे हैं वो बिल्कुल प्योर फॉर्म में होना चाहिए, क्योंकि it is directly related with the health of the patient, क्योंकि ये डायरेक्टली पेशेंट की हेल्थ से रिलेटेड है। तो जितना ज़्यादा प्योर कंपाउंड रहेगा तो वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो this course will discuss the impurities, quality control aspects of chemical substances and in pharmaceuticals. जो फार्मास्यूटिकल्स के अंदर में केमिकल सब्सटेंसेस हैं तो उसके अंदर क्या क्वालिटी कंट्रोल के को के को इम्प्लीमेंट करके हम क्वालिटी को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, उसकी इम्प्योरिटी को डिस्कस करके कि हम इस चीज़ को मेंशन कर सकते हैं कि what are the sources of impurity और सोर्सेज इम्प्योरिटी के सोर्सेज क्या है, हम इम्प्योरिटी को सब्सटेंस में कैसे कम से कम हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि किसी कंपाउंड में, क्योंकि इम्प्योरिटी ये एक ऐसी चीज़ है कि वो नहीं चाहकर भी वो इम्प्योरिटी किसी कंपाउंड में आना ये पॉसिबल है। लेकिन जो है जितने भी ऑफिशियल बुक्स हैं, इंडियन फार्माकोपिया है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया है, ब्रिटिश फार्माकोपिया है, इसने हर एक इम्प्योरिटी के एक लिमिट डिसाइड किया है कि इम्प्योरिटी है ये तो चांसेस है कि उसके अंदर इम्प्योरिटी रहेगी, लेकिन अगर वो लिमिट से ज़्यादा है तो इट विल बी डेंजरस, ये जो है डेंजरस हो जाएगी, इसलिए वो लिमिट के अंदर है तो लिमिट ऑफ टॉलरेंस हम इसको बोल सकते हैं कि बर्दाश्त करने की लिमिट, किसी इम्प्योरिटी को बर्दाश्त करने की लिमिट है, वो एक लिमिट तक क्या हम उसको बर्दाश्त कर सकते हैं, टॉलरेट कर सकते हैं, उसके बाद उसको हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, वो कंसीडर होगा एज ए इम्प्योर कंपाउंड। तो यहाँ स्कोप के अंदर हम इसको डिस्कस कर सकते हैं, जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो स्कोप इसने मेंशन किया है उसी को हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। This course is design to impart a basic knowledge on the chemical structure, storage condition and medicinal uses of inorganic and organic compounds and substances used as a drug and pharmaceutical. And also this course discuss the impurities, quality control aspects of the chemical substances and in pharmaceuticals. तो ये चीज़ हम इसको मेंशन कर सकते हैं। pharmaceutical chemistry के ऑब्जेक्टिव्स में जो मेंशन किया है हम उसी चीज़ को यहाँ डिस्कस करेंगे। इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस कोर्स में ऑब्जेक्टिव्स टॉपिक में इन्होंने मेंशन किया है, the course will discuss the following aspect of the chemical substances used as a drug and pharmaceutical in the various disease condition. इस चीज़ को मेंशन किया कि ये कोर्स और ऑब्जेक्टिव्स के अंदर इस ये चीज़ डिस्कस होगी कि जो केमिकल सब्सटेंसेस यूज़ कर रहे हैं as a drug and pharmaceuticals different disease के ट्रीटमेंट के अंदर, उसका सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि उसका केमिकल स्ट्रक्चर मालूम होना ज़रूरी है स्टूडेंट्स को। उसके साथ साथ उसका केमिकल नेम, कि उसका केमिकल नेम क्या है और उसका केमिकल क्लासिफिकेशन क्या है। अगर उसका केमिकल स्ट्रक्चर मालूम होगा तो उसका केमिकल नेम इजीली हम लिख सकते हैं। उसका केमिकल क्लासिफिकेशन कैसे लिखना है वो भी स्टूडेंट्स को मालूम हो सकता है। और इसके बाद फिर रिसर्च से रिलेटेड जो चीज़ें हैं कि अगर स्ट्रक्चर के अंदर अगर वेरिएशन किया तो स्ट्रक्चरल एक्टिविटी रिलेशनशिप जिसको बोलते हैं वो फर्दर स्टडी के लिए ये भी इस, इस चीज़ में सपोर्ट कर सकता है। तो यहाँ पर किसी भी ड्रग का, किसी भी सब्सटेंस का जो एज ए मेडिसिन और फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस करके यूज़ करते हैं, उसका केमिकल स्ट्रक्चर मालूम होना ज़रूरी है, उसके केमिकल नेम ज़रूरी है और केमिकल क्लासिफिकेशन इसका क्या है। उसके साथ साथ उसके फार्माकोलॉजिकल यूजेस क्या है कि किस चीज़ में इसको यूज़ कर सकते हैं, कौन से डिसीज़ के ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं, तो उसके फार्माकोलॉजिकल यूजेस क्या है, उसके डोसेस क्या है कि उसके कित-, कितने डोज में इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई भी जैसे पैरासीटामॉल है कि पैरासीटामॉल है, हम उसका डोज कैलकुलेट करेंगे तो मैक्सिमम डोज जो है फोर, फोर ग्राम पर डे है इन, इन डिवाइडेड डोजेस, डिफरेंट डोजेस के अंदर डिवाइड करके इसको मैक्सिमम फोर ग्राम हम ट्वेंटी फोर आवर्स में ले सकते हैं। तो उसका डोज कितना है, उसकी स्टेबिलिटी क्या है, कौन सी कंडीशन को हम मेंटेन करेंगे कि वो ड्रग स्टेबल होगा और कौन सी कंडीशन में ड्रग जो है डिटेरिएट हो जाएगा, डिकम्पोज्ड हो जाएगा। तो ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। उसकी स्टोरेज कंडीशन क्या है, जैसे इंसुलिन प्रिपरेशन है, इंसुलिन प्रिपरेशन के अंदर store in between two to fifteen degree Celsius और इस पर मेंशन रहता है do not freeze करके, ये उसकी स्टोरेज कंडीशन है। अगर हमने इंसुलिन प्रिपरेशन को फ्रीज़ कर दिया तो उसकी एक्टिविटी ख़त्म हो जाएगी। 15 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा पर स्टोर किया तो वो डिकम्पोज हो जाएगा। तो इस तरीके से उसकी स्टोरेज कंडीशन जिसकी वजह से उसकी एक्टिविटी बाकी रहे, उसकी स्टेबिलिटी बाकी रहे, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके साथ साथ फिर उसमें कौन कौन से टाइप के फार्मूलेशंस किसी भी ड्रग के यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ फार्मूलेशन, यानी उसके डोसेज फॉर्म क्या होंगे, इंजेक्शन फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, टैबलेट फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, सस्पेंशन फॉर्म में, सिरप फॉर्म में, सेमी सॉलिड फॉर्म में, सॉलिड फॉर्म में, किस फॉर्म में इसको यूज़ कर सकते हैं। And their brand name, company name कौन कौन से हैं, जैसे पैरासीटामॉल है कंपनी नेम है, क्रोसिन है, कैलपोल है, डोलो है, पेनाडॉल है, ये सब कंपनी नेम है। तो किसी भी ड्रग का कंपनी नेम क्या है, अगर स्टूडेंट्स को कंपनी नेम मालूम रहा, उसका कंटेंट मालूम रहा, उसके यूजेज मालूम रहा, तो इजीली अगर किसी पेशेंट को सजेस्ट करना है उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग, तो फार्मासिस्ट उस चीज़ को सजेस्ट कर सकता है, उसकी डोज को डिसाइड कर सकता है। क्योंकि हमने इस चीज़ को हम देखते हैं और इस चीज़ का एक्सपीरियंस भी है। सिर्फ इंडिया के अंदर फार्मासिस्ट का वो रोल नहीं है, लेकिन अगर फॉरेन कंट्रीज़ में अगर हम जाएंगे, यूएसए में जाएंगे, दूसरे कंट्रीज़ में जाएंगे, तो फार्मासिस्ट इक्विवेलेंट टू डॉक्टर, कि फार्मासिस्ट जो है वो डॉक्टर के इक्विवेलेंट है कि डॉक्टर सिर्फ डिसीज़ को डायग्नोज करेगा कि patient is suffering from this disease, this disease and condition, उसको डायग्नोज करेगा और एक्चुअल डोज को डिसाइड करना, एक्चुअल ड्रग को डिसाइड करना और लाइन ऑफ ट्रीटमेंट को डिसाइड करना, ये फार्मासिस्ट का रोल है। यहाँ जो है फार्मासिस्ट अपना एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो धीरे धीरे जब ये नॉलेज होगा तो वो ट्रेंड हमारे यहाँ भी चालू हो जाएगा कि डॉक्टर सिर्फ डिसीज़ को डायग्नोज करेगा, डिसीज़ की टाइप को डायग्नोज करेगा और डोसेस को, टाइप ऑफ ड्रग, ड्रग को, कौन सी ड्रग कितने डोज के लिए, कितना ड्यूरेशन के लिए इसको पेशेंट को ड्रग चाहिए, ये सारा डिसीजन जो है वो केमिस्ट और फार्मासिस्ट ले सकता है। तो अगर ये सब नॉलेज रहा तो इसके ऑब्जेक्टिव्स के अंदर जो pharmacy council of India education regulation 2020 के अकॉर्डिंग pharmaceutical chemistry के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसमें ख़ास तौर से ये चीज़ मेंशन किया कि this course will discuss the following aspect of chemical substances use as a drug and pharmaceuticals for various disease condition.
इसमें chemical classification, chemical name and chemical structure, pharmacological uses, doses, stability, storage condition and different type of formulation, dosage form and their brand names. And it is also necessary to know the impurity testing and basic quality control test. इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि जो ड्रग यूज़ कर रहे हैं, जो substance as a medicine use कर रहे हैं, तो उसमें कौन कौन सी टेस्टिंग को परफॉर्म करके उसकी प्यूरिटी को और उसमें कौन सी टाइप की इम्प्योरिटी पॉसिबल है उसको मालूम करना, ये एक इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया है किसी भी प्योरिटी को, ड्रग की प्योरिटी, प्योरिटी को और सब्सटेंस की प्योरिटी को मालूम करने के लिए कि कौन से टेस्ट को परफॉर्म करना है, इम्प्योरिटी को कैसे, किस टाइप की इम्प्योरिटी पॉसिबल है, इम्प्योरिटी को कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, उसमें कौन-कौन से बेसिक क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट हैं जो हम उस, उसमें अप्लाई करके उसकी टेस्टिंग करके ये चीज़ डिसाइड कर सकते हैं कि this product is a good quality product, कि ये जो है गुड क्वालिटी प्रोडक्ट है। तो अगर हमको इसके ऑब्जेक्टिव्स मालूम रहेंगे तो ये ऑब्जेक्टिव्स के अंदर अगर हमने, अ, इसको मेंशन किया तो एक स्टूडेंट्स को एक वास्ट नॉलेज किसी ड्रग का और फार्मास्यूटिकल्स का हो सकता है, जिसके जो आगे उसको, अ, रिसर्च के अंदर और आगे एजुकेशन में उसको, क्योंकि ये डिप्लोमा लेवल पे है, इतना नॉलेज इसके लिए सफिशिएंट है। अब जब डिग्री लेवल पे है तो इसी बेसिक नॉलेज के अकॉर्डिंग वो आगे अपना एजुकेशन को कंटिन्यू कर सकता है। अब हम यहाँ देखेंगे कि what is error, कि वो एरर क्या है। एरर को हम अगर जनरल वे में कहें तो बोल सकते हैं मिस्टेक्स। किसी भी एनालिसिस में, किसी भी प्रैक्टिकल में, किसी भी एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट्स में जो मिस्टेक्स आती है, और ये नेचुरल है कि कोई, कोई भी पर्सन, कोई भी प्रैक्टिकल जो है एकदम परफेक्ट नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ माइनर मिस्टेक्स हो सकती है। लेकिन हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है कि इस मिस्टेक को मिनिमाइज़ करना, कम से कम लाने की कोशिश करना कि वो प्रैक्टिकल इस तरीके से हो, वो एक्सपेरिमेंट इस तरीके से हो कि उसके अंदर कोई मिस्टेक्स ना हो, जिसको हम अनअवॉइडेबल थिंग्स भी बोल सकते हैं, ऐसी चीज़ें जो अवॉइड नहीं कर सकते, अनसर्टन थिंग्स भी बोल सकते हैं। तो कुछ चीज़ें जो अनसर्टन होती है, हर अनसर्टन होती है, वो अगर अपीयर हो गई कि उसका कभी-कभी कोई रीज़न, कोई कोई रीज़न्स भी हो सकते हैं कि मिस्टेक के क्या रीजंस हैं, और कभी उसका रीजंस भी नहीं होता। तो लेकिन ये इम्पोर्टेंट है, ये, ये इस चीज़ का नॉलेज बहुत ज़रूरी है कि एरर क्या है कौन सी पॉसिबिलिटी है, क्या क्या पॉसिबिलिटी है जिसकी वजह से किसी भी प्रैक्टिकल में, किसी भी एक्सपेरिमेंट में एक्सपेरिमेंट में एरर आ सकता है। हम एरर को कैसे ओमिट कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं। अगर उसका कॉज मालूम रहा कि एरर क्या है, उसका कॉजेज़ क्या है और उसको कैसे मिनिमाइज़ कर सकते हैं, तो फिर धीरे धीरे उसके अंदर परफेक्शन, वो चीज़ के अंदर परफेक्शन आ सकता है। तो हम एरर को बोल सकते हैं एक जनरल वे में, जैसे मैंने अभी कहा वो मिस्टेक है, अनसर्टन थिंग्स है which are appearing in the experiment, जो एक्सपेरिमेंट में अपीयर हो रही है। तो सिंपल वे में error can be defined as the uncertainties that arises in analysis. के एरर को सिंपल वे में uncertainties that arises in analysis, error can be defined as the uncertainties that arises in analysis. कि एरर जो है ऐसी अनसर्टन थिंग्स हैं, ऐसे मिस्टेक्स हैं जो एनालिसिस में आती है, उसको हम एरर बोलेंगे। अब एरर है तो एरर को कैसे मिनिमाइज़ कर सकते हैं, कैसे उसको ओमिट कर सकते हैं, कैसे उसको कम कर सकते हैं, उसके लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि एरर कैसे कम किया जा सकता है। एरर ये तो पॉसिबल है कि एरर आएगा, लेकिन एरर को कैसे मिनिमाइज़ किया जा सकता है, इसके लिए इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि कोई प्रैक्टिकल हम परफॉर्म कर रहे हैं, कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे हैं, तो किसी एक वैल्यू को हम कंसिडर नहीं कर सकते हैं it is a true value और बेस्ट वैल्यू। किसी भी एक कोई एक प्रैक्टिकल परफॉर्म किया और वो वैल्यू हमने निकाला और उसको कंसिडर किया कि ये बिल्कुल बेस्ट वैल्यू है, इसके अंदर मिस्टेक के ज़्यादा चांसेस हैं, इसके अंदर मिस्टेक्स के और एरर के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। लेकिन इसी एनालिसिस को सेम सैंपल पर हमने एनालिसिस परफॉर्म किया, सेम क्वांटिटी लेकर, सेम प्रोसीजर को एडॉप्ट करके, और इसके बाद डिफरेंट मशीन्स के डिफरेंट मेथड के ज़रिए से सेम क्वांटिटी में हमने उसको एनालाइज किया, तो एरर को हम रेक्टिफाई कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर मिनिमाइज़ करने के लिए जैसे मैंने कहा कि अगर प्रैक्टिकल को हम बार बार रिपीट करें, when the replicate analysis, analysis are carried out on the same sample of the same homogeneous batch, several results are obtained and the arithmetic mean of all these results, के सारे results का जो arithmetic mean है, that will be considered as the best value or the true value. उसको हम consider करेंगे best value और true value. तो एरर को ओमिट करने के लिए, एरर को मिनिमाइज़ करने के लिए, एरर को कम से कम करने के लिए कि एनालिसिस को हमने बार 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 रिपीट किया। जैसे कोई हम टाइट्रेशन कर रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड का एच सी एल से टाइट्रेशन कर रहे हैं या एसिड और बोरिक एसिड में हम प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं, तो उसके अंदर हम एनालिसिस को किया, पहले हमने एक रीडिंग निकाला, टाइट्रेशन की रीडिंग ब्यूरेट से अगर हमने निकाला तो अगर उसकी रीडिंग 10.1 एम एल आई, ब्यूरेट की रीडिंग 10.1 एम एल आई, इसको हम कंसिडर कर सकते हैं एक्सपेरिमेंटल वैल्यू। लेकिन ये वैल्यू बिल्कुल एक्यूरेट होगी ये पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए हमने अगर इसको दोबारा रिपीट किया, दोबारा अगर रीडिंग लिया तो 10.15 एम एल रीडिंग आई, फिर तीसरी मरतबा किया फिर 10.1 आई, चौथी मरतबा किया तो ten, ten M L reading आई, और एक और, एक और बार रिपीट किया 10.1 एम एल रिपीट रीडिंग आ रही है। तो अब ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि ये, ये चार पांचों वैल्यूज़ को ऐड करें और उसको 5 से डिवाइड करें, जो मीन वैल्यू आएगी, जो मीन वैल्यू आएगी उसको कंसिडर करेंगे हम बेस्ट वैल्यू, और ये इसी को हम बोल सकते हैं ट्रू वैल्यू, इसी को बोल सकते हैं ट्रू वैल्यू। ये कि हम कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं, सेम सैंपल हम ले रहे हैं एनालिसिस के लिए, सेम केमिकल्स को सेम क्वांटिटी के साथ, सेम बैचेस के सैंपल के साथ उसको रिपीट कर रहे हैं, सेम प्रोसीजर के साथ में उसके रीडिंग्स आ रही है, ये रीडिंग्स आ रही हैं, जितनी रीडिंग जैसे पाँच, फाइव टाइम्स हमने इसको रिपीट किया और ये पार-, पांचों वैल्यूज़ को ऐड करके उसको 5 से डिवाइड किया, उसकी मीन वैल्यू निकाला। ये मीन वैल्यू को consi-, we will consider this mean value is the best value और the true value. इस मीन वैल्यू को कंसीडर करेंगे एक्सेप्टेड मीन वैल्यू और the best value. ये हमारी एक्सेप्टेड मीन वैल्यू है और बेस्ट वैल्यू है। अब ये वैल्यू को कंसीडर करके हम यहाँ एक्यूरेसी को कैसे डिफाइन करेंगे और एरर को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, ये दोनों कि हमारी एक वैल्यू है जो हमने ट्रू वैल्यू कंसिडर किया, ट्रू वैल्यू कंसिडर किया, और एक हमारी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, एक ट्रू वैल्यू है और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। एक्यूरेसी बोल सकते हैं the closeness of experimental value to the true value, closeness of experimental value, closeness of experimental value and the true value, closeness of experimental value and the true value is known as accuracy. के एक्सपेरिमेंटल वैल्यू और ट्रू वैल्यू जितनी क्लोज होगी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू और ट्रू वैल्यू जितनी ज़्यादा क्लोज होगी वो हम उसको कंसिडर करेंगे accuracy. Accuracy can be referred as the closeness of experimental value and the true value. कि ट्रू वैल्यू और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जितनी ज़्यादा क्लोज होगी वो उतनी ज़्यादा एक्यूरेसी होगी, उसको हम एक्यूरेसी बोल सकते हैं। और बिल्कुल इसके opposite, difference between the true value and the experimental value, difference between the true value and experimental value, कि ट्रू वैल्यू और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू के बीच में जो डिफरेंस होगा, difference between the experimental value and the true value is known as error, उसको हम एरर बोलेंगे। ये वैल्यू के बीच में जितना ज़्यादा डिफरेंस रहेगा, डिफरेंस बढ़ते जाएगा, एरर बढ़ते जाएगा। ये वैल्यू जितने एक दूसरे से क्लोज आते जाएगी तो एरर उतना कम होगा, वो एक्सपेरिमेंट उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा, उतना ज़्यादा एक्यूरेट होगा। तो difference between the experimental value and the true value is known as error and this type of error is known as absolute error. इस टाइप के एरर को हम बोल सकते हैं difference between the experimental value and the true value, this type of error is known as absolute error. इसको हम एब्सोल्यूट एरर बोलते हैं, इसको एब्सोल्यूट एरर बोलते हैं। And the ratio of absolute error to the true value is called relative error. के एब्सोल्यूट एरर और ट्रू वैल्यू का जो रेशियो है, एब्सोल्यूट एरर और ट्रू वैल्यू का जो रेशियो है उसको बोलते हैं रिलेटिव एरर, रिलेटिव एरर। तो यहाँ दो चीज़ें हैं, एक एब्सोल्यूट एरर है, एक तो एरर है कि error can be defined as the uncertainties that arises in chemical analysis. Error को हम बोल सकते हैं uncertainties that arises in chemical analysis. And there are two type of error, absolute error and relative error. तो इसमें difference, difference between the experimental value and the true value is known as absolute error, and the ratio of absolute error to the true value is known as a relative error. कि दोनों का जो रेशियो है उसको हम रिलेटिव एरर है। अब एरर, एरर को जो एरर है हम इसको दो उसमें डिवाइड कर सकते हैं। जैसे ये तो एब्सोल्यूट और रिलेटिव एरर है कि एरर जो है एरर के कॉज के अकॉर्डिंग, एरर के कॉजेज़ के अकॉर्डिंग कि एरर क्यों आ रहा है, इसके क्या कॉजेज़ हैं, उसको हम कैसे मिनिमाइज़ कर सकते हैं, तो इसको दो टाइप में हम डिवाइड कर सकते हैं। एरर को हम दो टाइप में और दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो पहला है डिटर्मिनेट एरर, डिटर्मिनेट एरर और सेकेंड टाइप में इनडिटर्मिनेट एरर। डिटर्मिनेट एरर और दूसरा जो है इनडिटर्मिनेट एरर। एरर को दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं, एक डिटर्मिनेट एरर और एक indeterminate error. Determinate and indeterminate error. अब इसमें डिटर्मिनेट एरर किसको बोलेंगे कि determinate error which can be determine, वो एरर जिसको हम डिटरमाइन कर सकते हैं, मालूम कर सकते हैं, is known as determinate error. The, the error which can be determined is known as determinate error. This error can be avoided or corrected. इस एरर को अवॉइड भी कर सकते हैं, करेक्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि ये, ये एरर क्यों आ रहा है ये हमको मालूम हो सकता है, इस वजह से इसको मालूम भी कर सकते हैं, अवॉइड भी कर सकते हैं। मालूम, ये रीज़न अगर मालूम हुआ तो उस एरर को हम अवॉइड कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं और बिल्कुल उसको करेक्ट भी कर सकते हैं। And the causes which leads to this error are, उसमें क्या-क्या कॉजेज़ है जिसकी वजह से एरर आ सकता है। तो सबसे पहला कॉज हम इसके अंदर बोल सकते हैं कि इंस्ट्रूमेंट्स, कि हम जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ कर रहे हैं अगर वो इंस्ट्रूमेंट कैलिब्रेटेड इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है या हम बहुत ओल्ड टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, हम उसको ऐसे टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ कर रहे हैं और वो कॉन्स्टेंटली उसके अंदर कोई एरर है, उसकी रीडिंग्स में कोई एरर है, तो हमारी फाइनल रीडिंग में भी वो एरर आएगा। तो हम उसको सही टाइप का और न्यूली जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं और नया टाइप का जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये इंस्ट्रूमेंट्स को चेंज करके उस एरर को हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, करेक्ट कर सकते हैं। एक तो जो मेन कॉज है एरर का वो इंस्ट्रूमेंट्स हैं। इंस्ट्रूमेंट, इसलिए हर इंस्ट्रूमेंट्स को विद इन फिफ्टीन डेज़ कैलिब्रेशन करना ज़रूरी है कि अगर हम कोई पीएच मीटर यूज़ कर रहे हैं, पोलारीमीटर यूज़ कर रहे हैं, रिफ्रैक्टोमीटर यूज़ कर रहे हैं या फिर और स्पेक्ट्रोफोटोमीटर यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी रीडिंग को कैलिब्रेट करना, और जैसे आईपी में उसका सारा प्रोसीजर दिया है किसी इंस्ट्रूमेंट्स को कैसे कैलिब्रेट कर सकते हैं, कैसे उसको वैलिडेट कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग, उस प्रोसीजर के अकॉर्डिंग जाकर उस इंस्ट्रूमेंट्स को वैलिडेट करना, उसको कैलिब्रेट करना। तो इंस्ट्रूमेंट्स को कैलिब्रेट करके हम एरर को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। दूसरा जो ऑपरेशन है, क्या क्या प्रोसीजर है, प्रोसीजर के अंदर कुछ मिस्टेक है तो दो तीन प्रोसीजर को फॉलो करके अगर परसेंटेज प्योरिटी मालूम करना है तो एच पी एल सी के थ्रू परसेंटेज प्योरिटी मालूम कर सकते हैं, डायरेक्ट टाइट्रेशन के थ्रू परसेंटेज प्योरिटी मालूम कर सकते हैं और ग्रेविटी ग्रेविमेट्रिक एनालिसिस के थ्रू परसेंटेज प्योरिटी मालूम कर सकते हैं। तो हम उस चीज़ को जो है एरर है वो ऑपरेशन को सेलेक्ट करके और उस मेथड को सेलेक्ट करके कैसे उसको ऑपरेट करते हैं उसको सेलेक्ट करके हम उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं। तीसरा, हाई क्वालिटी के केमिकल्स को यूज़ कर, कर करके अगर हमने लो क्वालिटी के केमिकल्स यूज़ किया तो बहुत बड़े चांसेस हैं कि उसकी वजह से भी एरर आ सकता है। एंड एरर इन मेथडोलॉजी, जो मेथड्स हम यूज़ कर रहे हैं, कौन से मेथड को हम फॉलो कर रहे हैं और कौन से मेथड को अभी नए नए मेथड्स आ रहे हैं तो कौन से मेथड को हम फॉलो करना चाहिए, हम कौन से मेथड्स को फॉलो कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हम चूज़ करके और ये सारी चीज़ें जैसे इंस्ट्रूमेंट्स के को नया इंस्ट्रूमेंट यूज़ करके और इंस्ट्रूमेंट्स को कैलिब्रेट करके हम एरर के और मिस्टेक को अवॉइड कर सकते हैं। ऑपरेशन को सही ऑपरेशन जो परफॉर्म करना है तो उसको सही करके हम एरर को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। केमिकल्स, स्टैंडर्ड क्वालिटी के केमिकल्स को यूज़ करके एरर को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, अवॉइड कर सकते हैं। ऐसे ही मेथड्स हैं, डिफरेंट मेथड्स हैं किसी भी एनालिसिस के, उसको सही मेथड को फॉलो करके हम एरर को अवॉइड कर सकते हैं। तो ये तो डिटर्मिनेट एरर है। तो डिटर्मिनेट एरर को हम कैसे बोल सकते हैं? Error which can be determined and this error can be avoided or corrected, and the cause of this error leads to cause of this errors are instruments, operation, chemicals and methodology. इसके साथ साथ जो नेक्स्ट है वो इनडिटर्मिनेट एरर है। Indeterminate error, the error which can not be determined, वो एरर जिसको मालूम नहीं किया जा सकता, वो एरर जिसको मालूम नहीं किया जा सकता हम उसको इनडिटर्मिनेट एरर बोलेंगे। This type of error is also known as accidental error. Indeterminate error also known as accidental error. के इनडिटर्मिनेट एरर इसको एक्सीडेंटल एरर भी बोल सकते हैं। The cause of this error is difficult to determine. Cause of this error is difficult to determine. ये एरर का कॉज मालूम करना बहुत डिफिकल्ट है। So these error can not be determined, hence can not be avoided और एलिमिनेटेड, क्योंकि इसको मालूम नहीं किया जा सकता, इसकी वजह से इसको अवॉइड भी नहीं किया जा सकता। ये एरर को मालूम नहीं किया जा सकता, इसकी वजह से, इसलिए इसको एक्सीडेंटल एरर भी बोलते हैं। इसलिए इसको एक्सीडेंटल एरर भी बोलते हैं क्योंकि इसको मालूम नहीं किया जा सकता, और मालूम नहीं किया जा सकता तो फिर उसको अवॉइड भी नहीं किया जा सकता। तो इस तरीके से हम उसको वो कर सकते हैं। अब इसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो प्रिसीजन है। जो हम एनालिसिस कर रहे हैं उसमें एक इम्पॉर्टेंट वर्ड है और एक इम्पॉर्टेंट ऐसा समझिए कि प्रैक्टिकल परफॉर्म करने में जो चीज़ हमको मालूम होना है वो एक किसी भी एक्सपेरिमेंटल एक्सपेरिमेंट का प्रिसीजन है। ये ये कि what is precision, कि प्रिसीजन क्या है, क्या ये प्रिसीजन एक्यूरेट हो सकता है, क्या प्रिसीजन हमेशा एक्यूरेट रहता है? प्रिसीजन हमेशा एक्यूरेट रहता है, ये भी मालूम करना ज़रूरी है कि कोई वैल्यू आ रही है, कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं और कॉन्स्टेंटली एक ही रीडिंग हम मिल रही है, एक ही रीडिंग हमको मिल रही है, तो हम बोलेंगे कि this procedure is very precise, कि ये प्रोसीजर बहुत ही अच्छा है, बहुत प्रिसाइज है, इसकी वैल्यू बहुत ही सही है। तो ये प्रिसाइज वैल्यू तो हम बोल सकते हैं, लेकिन इसको एक्यूरेट वैल्यू कंसिडर नहीं कर सकते। इसी को प्रिसीजन में बोल सकते हैं कि अगर हम कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं और कोई रीडिंग बार बार रिपीट हो रही है, वो रिपीट जो सेम रीडिंग अगर बार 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 रिपीट हो रही है तो ये this practical is very precise, हम बोल सकते हैं कि ये प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा प्रिसाइज है। लेकिन एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जैसे अगर इंस्ट्रूमेंट कॉन्स्टेंटली एरर दे रहा है तो वो जो वैल्यू मिलेगी वो प्रिसाइज वैल्यू रहेगी ये, लेकिन वो एक्यूरेट नहीं होगी। प्रिसाइज वैल्यू रहेगी लेकिन वो एक्यूरेट नहीं रहेगी। मेथड कॉन्स्टेंटली कोई एरर दे रहा है, प्रोसीजर कोई कॉन्स्टेंटली कोई एरर दे रहा है, तो वैल्यू तो प्रिसाइज होगी, प्रिसीजन मिलेगा, लेकिन वो एक्यूरेट नहीं होगा। तो अब ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है कि प्रिसीजन क्या है। प्रिसीजन को हम बोल सकते हैं reproducibility of the measurement. Reproducibility of the measurement बहुत इजीली कि कोई रीडिंग बार बार रिप्रोड्यूस हो रही है, रीअपियर हो रही है, उसको प्रिसीजन बोलते हैं। कि कोई रीडिंग इट है, precision means reproducibility of the measurement. When the analysis I, when, when the analysis is carried out on the same identical sample of the same homogeneous batch of the material, कि जब हम एनालिसिस को परफॉर्म करते हैं सेम होमोजेनस बैच वाले मटेरियल का, सेम सैंपल का, सेम क्वांटिटी के साथ, सेम प्रोसीजर को फॉलो करके, तो जो रीडिंग बार बार रिप्रोड्यूस होती है उसको प्रिसीजन बोलते हैं।
अब इसके अंदर इसको एक एग्जांपल के साथ इसको बहुत इजीली हम समझ सकते हैं कि कुछ स्टूडेंट्स हैं, हमने कोई स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल परफॉर्म करने के लिए दिया है और स्टूडेंट्स प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं। चार स्टूडेंट्स हैं, चार, जैसे स्टूडेंट नंबर वन है, स्टूडेंट नंबर टू है, स्टूडेंट नंबर इसमें हम बोल सकते हैं चार स्टूडेंट्स को हमने वो किया। तो एक स्टूडेंट नंबर वन है, स्टूडेंट टू है, स्टूडेंट थ्री है एंड स्टूडेंट फोर है। ये चार स्टूडेंट्स को हमने प्रैक्टिकल दिया, सेम सैंपल के साथ में, सेम प्रोसीजर के साथ में, सेम क्वांटिटी के साथ में। अब ये स्टूडेंट जो है वो प्रैक्टिकल परफॉर्म कर रहे हैं और हर स्टूडेंट्स को हमने कहा कि दो दो रीडिंग जो है प्रैक्टिकल को दो बार परफॉर्म करके दो रीडिंग को ये कैलकुलेट करना है। तो एक रिज़ल्ट वन है और एक रिज़ल्ट टू है। अब दो, पहला स्टूडेंट है उसने प्रैक्टिकल परफॉर्म किया, उसकी जो रीडिंग आई सपोज़ 4.95। फर्स्ट टाइम इनने एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया, एनालिसिस को परफॉर्म किया, उसका रीडिंग आई 4.95। सेकेंड टाइम उसने वो किया तो इसकी रीडिंग 4.96 आ गई। अब इसके बाद एक दूसरा स्टूडेंट है, उसने प्रैक्टिकल पर सेम क्वांटिटी के साथ, सेम प्रोसीजर के साथ उसका प्रैक्टिकल परफॉर्म किया, उसके रीडिंग आई 5.01, इसकी रीडिंग आई 5.00। ये उसकी सेकेंड स्टूडेंट्स की रीडिंग आई। पहले स्टूडेंट की रीडिंग 4.95 पहले रीडिंग, दूसरी रीडिंग 4.96। दूसरा स्टूडेंट है, पहली रीडिंग 5.01, दूसरी रीडिंग जो है 5.00। अब इसके बाद थर्ड स्टूडेंट ने पर प्रैक्टिकल परफॉर्म किया, उसकी रीडिंग 4.9 आई और इसके बाद 4.89 आई। अब स्टूडेंट नंबर फोर है, उसने भी same practical, same quantity, same substance पर प्रैक्टिकल परफॉर्म किया, उसकी रीडिंग है four point four point nine nine और एक रीडिंग आई four point one, four point one. अब ये प्रैक्टिकल दो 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 रीडिंग स्टूडेंट ने परफॉर्म किया। अब इससे पहले हमने स्टूडेंट्स के परफॉर्म करने से पहले हमने इसकी ट्रू वैल्यू मालूम कर ली कि उसकी ट्रू वैल्यू क्या है। उसकी ट्रू वैल्यू अगर फाइव और थी, उसकी ट्रू वैल्यू जो फाइव थी, तो हमने एक्यूरेसी को डिफाइन किया था, closeness of experimental value to the true value is known as accuracy.
यहाँ ये, ये इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इसको देखना बहुत इम्पोर्टेंट है कि एक्यूरेसी क्या है कि ट्रू वैल्यू और एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जितनी ज़्यादा क्लोज रहेगी वो उतना ज़्यादा एक्यूरेट रहेगा। अब ये ट्रू वैल्यू हमारी फाइव है, अब इससे कंपेयर करें, इससे हमारी ट्रू वैल्यू फाइव है, इससे कंपेयर करें तो पहले वाले को अगर हमने कंपेयर किया तो ये जो दो रीडिंग है तो दोनों में प्लस माइनस ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट का डिफरेंस है। पहले स्टूडेंट्स की दो रीडिंग है कि इसमें बस इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, zero point one plus minus zero point one percent के रेंज के अंदर ये डिफरेंस है। इसके अंदर दूसरे स्टूडेंट्स का भी देखेंगे वो भी सेम रेंज के अंदर डिफरेंस है। तीसरे स्टूडेंट का देखेंगे तो भी सेम रेंज के अंदर स्टूडेंट रिजल्ट है। लेकिन चौथे नंबर के स्टूडेंट्स को जब एनालिसिस का और उसका रिजल्ट देखेंगे तो इसमें काफ़ी डिफरेंस है। तो हम ये तीनों स्टूडेंट्स की रीडिंग को बोल सकते हैं कि पहला जो स्टूडेंट है इसकी वैल्यू जो है प्रिसाइज वैल्यू है, दोनों भी प्रिसाइज है बट नॉट एक्यूरेट। हम बोल सकते हैं प्रिसाइज है बट नॉट एक्यूरेट, कि इसकी वैल्यू प्रिसाइज है, पहले स्टूडेंट्स की वैल्यू प्रिसाइज है लेकिन एक्यूरेट नहीं है। क्यों? कि ट्रू वैल्यू फाइव है, इसकी वैल्यू four point nine five, four point nine six आ रहा है, तो ट्रू वैल्यू फाइव है, ये, ये दो वैल्यू प्रिसाइज है लेकिन एक्यूरेट नहीं है। दूसरे नंबर के स्टूडेंट्स को अगर देखेंगे तो हम बोल सकते हैं कि results of student number second is precise as well as accurate. The results of student number two is precise as well as accurate. कि सेकेंड नंबर के स्टूडेंट्स की जो वैल्यू है वो प्रिसाइज वैल्यू भी है और एक्यूरेट वैल्यू भी है, क्योंकि ये ट्रू वैल्यू से बहुत ज़्यादा क्लोज है। अब थर्ड नंबर का स्टूडेंट को हम बोल सकते हैं कि ये भी वैल्यू प्रिसाइज है लेकिन एक्यूरेट नहीं है। लेकिन हम फोर्थ नंबर के स्टूडेंट्स की जब एनालिसिस को और उसके रिजल्ट्स को देखेंगे तो हम बोल सकते हैं कि ये प्रिसाइज भी नहीं है और एक्यूरेट भी नहीं है, प्रिसाइज भी नहीं है और एक्यूरेट भी नहीं है, प्रिसाइज भी नहीं है और एक्यूरेट भी नहीं है। तो हम एक स्टेटमेंट यहाँ दे सकते हैं, यहाँ ये गुड, ये दोनों वैल्यू गुड प्रिसीजन वैल्यू बोल सकते हैं, ये भी वैल्यू गुड प्रिसीजन वैल्यू बोल सकते हैं, ये भी वैल्यू गुड प्रिसीजन वैल्यू बोल सकते हैं कि एक वैल्यू दो बार रिपीट हो रही तो ये प्रिसाइज वैल्यू है। लेकिन यहाँ पर सेकंड नंबर के स्टूडेंट्स को this value is precise value also a accurate value.
Because it is very close to the true value, क्योंकि ये ट्रू वैल्यू से बहुत ज़्यादा क्लोज है, इसके लिए प्रिसाइज भी है, एक्यूरेट भी है। लेकिन स्टूडेंट नंबर फोर में ये प्रिसाइज भी नहीं है, एक्यूरेट भी नहीं है। तो हम बोल सकते हैं गुड, एक स्टेटमेंट इसके लिए दे सकते हैं कि good precision is not necessary accurate. ये स्टेटमेंट लिख सकते हैं कि good precision is not necessary accurate, a constant error may be a good precision. यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर गुड प्रिसीजन है, ये ज़रूरी नहीं है कि वो एक्यूरेट होगा। अगर कांस्टेंट एरर आ रहा है तो वो गुड प्रिसीजन है, but deviate from the accuracy, वो एक्यूरेसी से बिल्कुल थोड़ा सा डिफर होगा, डेविएट होगा। तो इस तरीके से हम प्रिसीजन को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि reproducibility of the measurement when the analysis is carried out on the same identical sample of the same homogeneous batches of the same material. Good precision is not necessarily accurate. A constant error may be a good precision but deviate from the true value. इसके लिए ये प्रैक्टिकल परफॉर्म करके ये हमने स्टूडेंट्स को परफॉर्म करके बताया। तो इस तरीके से हम उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि प्रिसी प्रिसीजन वैल्यू किसको बोल सकते हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, जो जो किसी भी रिजल्ट्स को एक्सप्रेस करने के लिए जहाँ कैंडिडेट और कोई भी स्टूडेंट है या कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म करता है, बहुत बड़े मिस्टेक, हालांकि केमिकल सही यूज़ किया, इंस्ट्रूमेंट भी आ, सही कैलिब्रेटेड इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया और मेथड भी बहुत सही यूज़ किया, लेकिन थोड़ी सी निगलिजेंसी की वजह से कहाँ मिस्टेक आ सकती है, उसके लिए इसको समझना ज़रूरी है। Significant figure, significant figure, significant figure, ये सिग्निफिकेंट फिगर जिसको इम्पॉर्टेंट फिगर भी बोल सकते हैं हम, important important figure, significant figure और या फिर इम्पॉर्टेंट फिगर। तो हम देखें कि कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं, एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि हम किसी भी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन जो टाइट्रेशन में यूज़ कर रहे हैं, कोई भी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हम जो टाइट्रेशन में यूज़ कर रहे हैं, या तो उसकी नॉर्मेलिटी मालूम करते हैं या उसकी मोलारिटी मालूम करते हैं। कोई स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हमने लिया और टाइट्रेशन के अंदर और उसकी मोलारिटी और नॉर्मेलिटी हमने कैलकुलेट किया, और नॉर्मेलिटी और मोलारिटी को जितने डिजिट में एक्सप्रेस करना चाहिए और वैल्यू को जितने डिजिट्स लेना चाहिए, अगर हमने वो डिजिट्स नहीं लिया तो बहुत बड़ा मिस्टेक हमको कैलकुलेशन में और उसकी परसेंटेज प्योरिटी के कैलकुलेशन में आ सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल हमने मोलारिटी कैलकुलेट किया तो सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन हम ले रहे हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन ले रहे हैं जिसकी नॉर्मेलिटी जो है हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से 0.1259 हमने कैलकुलेट किया। मोलारिटी हमने 0.1259 कैलकुलेट किया और ये मोलार परसेंटेज प्योरिटी ये स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की मोलारिटी या नॉर्मेलिटी हमने निकाला और इसको कैलकुलेट किया। अब इसको हम परसेंटेज प्योरिटी कैलकुलेट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। एग्जाम्पल के what is the meaning of significant figure, के सिग्निफिकेंट फिगर के क्या मीनिंग है, इसका क्या इम्पोर्टेंस है, ये फिगर कितने ज़रूरी है, कोई डिजिट किसी रिजल्ट्स को कितने डिजिट में एक्सप्रेस करना चाहिए, किसी रिजल्ट्स को सही वैल्यू लाने के लिए कितने डिजिट ज़रूरी है, ये यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसी को बोलते हैं सिग्निफिकेंट फिगर। तो हमने मोलारिटी या नॉर्मेलिटी किसी भी सॉल्यूशन के लिए, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन के निकाला जिसमें 0.1259 मोलार सॉल्यूशन सोडियम हाइड्रोक्साइड का हमने मोलारिटी निकालने के बाद इतनी मोलारिटी यूज़ किया। अब इस, इस वैल्यू को हम परसेंटेज प्योरिटी मालूम करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, उस फार्मूले में इसको पुट, ये वैल्यू को पुटअप कर रहे हैं। हमने हमारी थोड़ी सी निगलिजेंसी की वजह से हमने क्या किया कि ये पूरे डिजिट्स को पुटअप करने के लिए, उसकी वैल्यू को पुटअप करने की जगह हमने डायरेक्टली 0.1 मोलार ये वैल्यू परसेंटेज प्योरिटी के फार्मूले में इसको ये वैल्यू ले लिया। हम जो समझें कि zero point one two, zero point one two five nine है, अगर हमने 0.1 भी लिया तो कोई ज़्यादा वो नहीं होगा, लेकिन हम अगर हम फाइनल कैलकुलेशन इसको करेंगे तो 3% का डिफरेंस आएगा, 3% का डिफरेंस आएगा। और अगर हम किसी भी, अ, इंडियन फार्माकोपिया या किसी ऑफिशियल फार्माकोपिया को उठाकर देखेंगे, उसकी परसेंटेज प्योरिटी की रेंज खुद सोडियम, सोडियम क्लोराइड है, NaCl है, इसकी परसेंटेज प्योरिटी की रेंज देखेंगे कि it contains not less than 99% and not more than 100.5% weight by weight of, weight by weight of NaCl calculated on dried basis. ये IP में ये मेंशन किया रहता है स्टैंडर्ड के अंदर कि अगर इसकी प्योरिटी देखना है तो NaCl contains not less than 99% and not more than 100.5% weight by weight of NaCl calculated on dried basis के कैलकुलेट उसको अगर हमने परसेंटेज प्योरिटी निकाला तो ये रेंज में उसकी परसेंटेज प्योरिटी आनी चाहिए।
परसेंटेज हमने सारे मेथड्स भी सही यूज़ किया, इंस्ट्रूमेंट्स भी सही यूज़ किया और स्किल्ड पर्सन है, सबने वो सब हर चीज़ सबने परफेक्टली यूज़ किया, लेकिन थोड़ी सी निगलिजेंसी से जो मोलारिटी की डिजिट्स हैं, जितने डिजिट्स में मोलारिटी को की वैल्यू को परसेंटेज प्योरिटी के फॉर्मूले में पुटअप करना चाहिए था, हमने वो नहीं किया, तो उसकी वजह से थ्री परसेंट का डिफरेंस आएगा। तो यहाँ तो सैंपल फेल हो जाएगा, यहाँ सैंपल फेल हो जाएगा। तो इसीलिए किसी भी फिगर को जितने डिजिट्स में एक्सप्रेस करना ज़रूरी है, अगर हमने उसको उतने फिगर्स में एक्सप्रेस किया, वो उसका वो सिग्निफिकेंट फिगर है। तो हम सिग्निफिकेंट फिगर को सिंपल वे में डिफाइन कर सकते हैं। Significant figures are the digit which have practical meaning. Significant figures are the digit which have practical meaning. Significant figures वो डिजिट्स हैं जिसके कोई प्रैक्टिकल मीनिंग हैं। यहाँ हमने इसको अवॉइड कर दिया ये समझ के कि इसके कोई प्रैक्टिकल मीनिंग नहीं है, इसके बहुत बड़े प्रैक्टिकल मीनिंग्स हैं। हमको ये चार डिजिट में एक्सप्रेस करना चाहिए था, एक्सप्लेन करना चाहिए था, वैल्यू को चार डिजिट में लेना चाहिए था, लेकिन हमने नहीं लिया, तो उसकी वजह से क्या हुआ, बहुत बड़ा मिस्टेक इसके अंदर परसेंटेज प्योरिटी कैलकुलेशन के अंदर आया। तो यहाँ significant figures are the digits which have practical meaning और the significant figures are the digit necessary to express the results. कि सिग्निफिकेंट फिगर्स वो डिजिट्स हैं जो किसी रिजल्ट्स को एक्सप्रेस करने के लिए ज़रूरी है, and which are constant with the precision of the measurement. तो सिंपल वे में हम डिफाइन कर सकते हैं कि significant figures are the digit which have practical meaning, और द सिग्निफिकेंट, दूसरे तरीके से अगर मैं एक्सप्रेस करना है तो significant figures are the digit necessary to express the results which are constant with the precision of the measurement. अब इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स किसको बोलेंगे, इसको कितने फिगर्स डिजिट्स को हम, अ, कितने फिगर्स में हमको कोई रिजल्ट्स को लेना है, कौन से फिगर सिग्निफिकेंट फिगर है और कौन से डिजिट सिग्निफिकेंट फिगर है, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर कोई वैल्यू है थ्री फाइव सिक्स सेवन ये है, अगर ये वैल्यूज़ है तो यहाँ ये बोल सकते हैं, एक तो ये वैल्यू है, इसके बाद एक वैल्यू है three thirty point zero seven, thirty point zero seven, एक फिगर है zero point zero zero five two, एक फिगर है हंड्रेड, एक फिगर है हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, तो ये डिफरेंट फिगर्स हैं। अगर पहला फिगर है, दूसरा फिगर है, तीसरा फिगर है, चौथा है, इसमें कितने डिजिट्स वो सिग्निफिकेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पांच एग्जांपल्स अपने सामने हैं कि एक तो पूरा नंबर्स हैं, दूसरे में कुछ डिजिट्स नंबर्स में है, कुछ ज़ीरो में है, कुछ इसमें ज़ीरो है, कुछ वो है। तो अब ये सारी फिगर्स अगर हम देख रहे हैं तो इसमें सिग्निफिकेंट फिगर क्या है, उसके कुछ रूल्स हैं। There are certain rules for determining the number of significant figure. कुछ रूल्स हैं जिसके ज़रिए से हम मालूम कर सकते हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर कौन से हैं। All non zero digits are significant figure. सबसे पहला important, all non zero digits are significant figure. के नॉन ज़ीरो डिजिट्स क्या है, पहला हम लिख सकते हैं all non zero digits are significant figures. कि नॉन ज़ीरो डिजिट जो है वो सिग्निफिकेंट फिगर है, पहला हमने इसको ले लिया। सेकेंड रूल्स के अंदर zero between two non zero digits, zero between two non zero digits, zero between two non zero digits are significant figure. Zero between two non zero digits are significant figure. के दो नॉन ज़ीरो डिजिट्स के बीच में जो भी ज़ीरो रहेंगी वो सिग्निफिकेंट फिगर। तो यहाँ भी सिग्निफिकेंट फिगर चार है, यहाँ भी सिग्निफिकेंट फिगर जो है वो चार है। ये इम्पोर्टेंट है। और in this figure 0.0052, these three zeros are non-significant. So 0 preceding to first non-zero digits, 0 preceding to first non-zero digits are not significant. Such zero indicate the position of decimal point. ये जो है यहाँ ये फिगर के अंदर में ये जितने भी ज़ीरो हैं जो फर्स्ट नॉन ज़ीरो डिजिट्स के पहले हैं वो नॉन सिग्निफिकेंट है। ये ज़ीरो सिर्फ डेसिमल पॉइंट की पोजीशन को इंडिकेट करते हैं। In the number one zero zero hundred all zero are non significant. ये दोनों ज़ीरो जो है नॉन सिग्निफिकेंट है। But in case of hundred point zero zero, ये फिगर के अंदर हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो के अंदर this number is, this number has five significant figure. और जो, जो ज़ीरो है पॉइंट के आगे जो ज़ीरो है, this show the least count measurement, least count measurement कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट्स का जो लीस्ट काउंट होता है ये ज़ीरो उस चीज़ को शो करते हैं। तो ये पांचों भी ज़ीरो सिग्निफिकेंट, ये चारों भी ज़ीरो जो है सिग्निफिकेंट फिगर में इंक्लूड होता है। तो यहाँ इसके पांच सिग्निफिकेंट फिगर हैं, इसके वन सिग्निफिकेंट फिगर है, इसमें इस, इस वैल्यू के अंदर दो सिग्निफिकेंट फिगर है।
इस तरीके से हम सिग्निफिकेंट फिगर को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कितने डिजिट्स हैं किसी भी वैल्यू के अंदर वो सिग्निफिकेंट फिगर में इंक्लूड है।